अगर दुनिया सोच रही है कि 41 किलोमीटर लंबी और 10 किलोमीटर चौडी गाजा पट्टी में ही जंग चल रही है तो ये बहुत बड़ा भ्रम है अब पूरे मिड़ी इस से लेकर पश्चिमी एशिया तक भयंकर बारुदी द्वाके शुरू हो चुके है इसराइल गाजा से लेकर लिबनान तक और लिबनान से लेकर सीरिया तक 6 फ्रंट पर जंग करने का दावा कर रहा है जब कि हमास, हिजमुला और अब इरान दावा कर रहे हैं कि उनके लड़ाके इसराइल से तब तक जंग करेंगे जब तक कि इसराइल का वजूद खत्म नहीं हो जाता यहूदी देश इसराइल से नफरत का आलम ये हो चुका है कि अब इसराइल पर 400 से ज़्यादा आत्मगाती हमले करने की तैयारी अकेले इरान ही कर रहा है इरान ऐसा क्यों कर रहा है? इसे जरा समझ लीजिए इरान के दावों के मताबिक इस्लामिक रिवलुशनरी कार्ड कॉर्प्स के ब्रिगेडिय जनरल सेद रजी मुसावी को इसराइल ने सीरिया में मार डाला है दावों के मताबिक मुसावी को हवाई हमले में इसराइल ने मारा है इधर मिडल इस्ट से जुड़े जानकारों के मुताबिक इरान के प्रिगेडिय जनरल सियद रजी मुसावा के मारे जाने से पूरे मिडल इस्ट और पश्ची मेशा में बहुतबड़ी जंग शुरू होने वाली है ब्रिगेडिया जनरल की मौत इरान का बारूदी बदला इरान के राष्टपती इबराहीम रईसी ने साफ कहा कि सीरिया में हवाई हमले में ब्रिगेडिया जनरल रजी मौसावी को मारने के लिए इसराइल को भारी कीमत चुकानी पड़ेगी इरानी राष्टपती ने साफ कहा बिना कोई शक के ये कारवाई क्षेतर में कबजा करने वाले जायोनी शासन यानि इसराइल की हताशा, असहायता और अक्षमता का एक और संकेत है इरानी कमांडर सयल रजी मौसावा की सीरिया में हत्या के बाद पूरे इरान में जबर्दस आख्रोश है इरान की विदेश मंतरी ने इसराइल को तबाह करने तक की धमकी दे दी है मौसावी की हत्या को लेकर इरान में जगा जगा प्रदर्शन हो रहा है इसराइली स्ट्राइक से बढ़के एरान ने अब बतले की योजना बनाई है उधर इसराइली रक्षामंत्री गैलेंट ने भी इस बात को स्विकार किया है कि गाजा में चल रहे युद्ध के बीच इसराइल पर साथ अलग-अलग थेट्रों में हमले जारी है अलाकि उन्होंने छे फ्रंट पर जोरदार परटबार का दावा भी किया है अब सवाल उठता है आगिर इसराइल ने सीरिया में घुसकर इरानी कमांडर ब्रिगेडिया जनरल सेद रजी मुसावी को क्यो मार डाला आईए कुछ और खास जनकारी भी आपसे साजा करते हैं दरसल ब्रिगेडिया जनरल साइद रजी मुसावी की मौत से इरान बुरी तरह से बौखला गया ये पूरी टीटेल देखे इस वक्त आपके सामने मौजूद है इरान ने धंकी दी कि इसरेल के अंत की उल्टी जो गिनती है वो अब शुरू हो चुकी है साथ ही साथ हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे सिरिया के उत्री पूर्वी दमश्क में आई आर जी सी के ब्रिगेडिया जनरल रजी मौसवी को मारा गया और इरानी मीडिया की खाबर यहाँ पर क्या कहती है इरानी मीडिया की खबरों के मुताबिक ब्रिगेडिया जरनल मुसावी दो पर दो बजे तक इरानी दूतावास Wię upgrade में दूतावास दो पर करीब एक बजे घर में धमाका हुदा है और बगीचे में जाकर लाश गिर जाती ह जी हाँ दोपर दो बच तीन वज़े का वो वक्त था जब ब्रिगेडिया जनरल मुसावी घर पहुंचे घर पहुंचने के बाद ठीक उसी वक्त एरानी दावों के मताबिक इसरेल की तीन मिसाईलों ने ब्रिगेडिया जनरल साइदरजी मुसावी के घर को कुछ इस तरह से उड़ा दिया और इसके बाद आपको ये बताते हैं हुआ क्या चश्मदीदों ने जो देखा उसके मताबक अब आपको बता रहे हैं इसरेली मिसाईलों का धमाका इतना जूरदार था इतना जबरदस और खौफनाक था कि ब्रिगेडिया जनरल साइदरजी मुसावी का इरिया दो पहर तीन बज़े और घर में धमाका होता है और लाज जो है वो बगीचे में गिर जाती है बताया ये भी जा रहा है कि मुसावी इरानी सेना के कमांडर कासिम सुलेमानी के सहयोगी थे यानि कि सहयोगी यहां पर बताए गए जिने अमेरिका ने साल 2020 में मार गिर मुसावी सिरिया में एरान के सेन अबियानो को काडिनेट कर रहे थे यानि जिनका जिकर स्वक्त हम यहां पर कर रहे हैं हिजबुला को हतिया सप्लाई कर रहे थे और हमास की भी पूरी-पूरी मदद कर रहे थे इजरेल का भी ये दावा है कि मुसावी लगातर लगातर फजबुला से हमले यहाप पर करवा रहे थे तो येक अगदाम नजवान मर्दाने वा बरकलाफ कुमवान्सियोन हाई बेनलमलली अगदाम रजीम सहीनिस्टी अन्जाम शुद के तबीयतन हक मुकाबले बराए किशवर गुर्बानी महफूज हस वे तूर तबीय पासुख इन जनत खुद इस रो दर वाग़ दर शरायत मुनासिब दर जमान मुनासिब हत्मन खाहत दो कुछ दावों के मुताबिक इरान ने अपने कमांडर मुसावी के हत्या का बदला लेने के लिए इसराइल के खिलाव एक खतरनाख प्लैन बनाया है इरान ने फिदाईन हमलों से इसराइल को दहराने की योजना बनाई है इसके लिए अफगान लड़ाकों की भरती कर रहा है सुत्रों के मताबिक अफगान लड़ाके इसराइल पर आत्मगाती हमले करेंगे गाजा जंग और सीरिया में इसराइली स्ट्राइक से बढ़के इरान का प्लान दुनिया भर में इसराइली ठिकानों को निशाना बनाने का है इरान इसराइल में आत्मगाती हमले कर सकता है इसके लिए उसने खतरनाक प्लानिंग की है सुत्रों के मताबिक जनरल हामेद अब्दुलाही के नेट रुत्वों में एरान के इसलामिक रिबॉलुशनरी गार्ड कॉप्स आरपार के चंग की तैयारी कर रहे हैं सुत्रों के दावों के मताबिक आई आर जीएस के कुद्स फोर्स की यूनिट चार सो इसराइली ठिकानों को चिन्हित कर चुकी है जहां पर आत्मगाती हमले की योजना है इसके लिए अफगान लड़ाकों की बखायदा भरती भी जारी है अपने समर्थक समुहों के खिलाफ इसराइल और अमेरिकी स्ट्राइक से बौख्राए इरान ने अक्रमक रुख अक्तियार कर लिया है साल 2020 में इरान के टॉप कमांडर कासिम सुलिमानी को अमेरिका ने इसी तरह से हवाई हमले में मार डाला था ठीक उसी तरह से इसराइल ने ब्रिगेडिया जनरल मोसावी को मार डाला है इरान के विदेश मंत्री ने इसराइल की उल्टी गिंती का दावा करना शुरू कर दिया है जगेडिया जनरल सेद रजी मुसावी की शाहदत पर मैं इरान और सीरिया दोनों देशों के प्रती अपनी हार्दिक सम्वेदना व्यक्त करता हूँ इस सम्मान्निय शहीद ने आतंकवादियों के खिलाफ इरान और क्षेत्र की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए शहीद हज कासिम सुलिमानी के साथ कई वर्षों तक बहादुरी से लड़ाई लडी अब तेल अवीब की एक कठिन उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है गाजा में भले ही इसराइली सेना ने बढ़त बना रखी हो लेकिन इसराइल के पीएम नेतनियाहू को भी मानना पड़ा कि गाजा युद्ध में इसराइली सेनी काफी संख्या में मारे गए हैं जो हालात को और बत्तर बना रहे हैं यह हालात अब मिडल इस से लेकर पश्यमी एशिया तक खराब हो चुके हैं क्योंकि हूथी और इरान समर्थित कताईब हिजबुला लड़ाकों ने विजराइल और अमेरिकी सेन्य अट्टों पर एक साथ हमले शुरू कर दिये हैं पहले आप यह जान लीजिए कि हूथी और इरान समर्थित लड़ाकों ने अमेरिका पर कहां कहां हमला किया है अमेरिका ने ये तो नहीं बताया कि इरान समर्थित लड़ाकों ने अमेरिकी सेना पर कब हमला किया था लेकिं ये जरूर बताया कि उत्तरी एराक में मौझूद अमेरिका के एरबिल एर बेस पर ड्रोन से हमला किया था अमेरिकी रक्षासचीव लॉइड आस्टिन के मुताबिक इराक में अमेरिका सैनिकों पर ये हमला इरान समर्थिक कताईब हिजबुला के लड़ाकों के इस हमले में वैसे तो कई अमेरिकी सैनिक घायल हुए लेकिन तीन सैनिक बेहत दंफिर रूप से घायल है कताईब हिजबुला ने अमेरिकी सैनिकों पर डोन से हमले कैसे किये इसकी जानकारी नहीं दी गई और नहीं घायल अमेरिकी सैनिकों के नाम बताए गए इराक में कताईब हिजबुला के हमलों से अमेरिका बॉखला गया है Middle East से लेकर पश्चिप एशिया तक इसराइल और अमेरिकी सेन्य ठिकानों पर हो रहे हमले साबित कर रहे हैं कि इरान रूस की शेह पर अब जंग में खुल कर पूदने लगा है हो थी चुन-चुनकर समंदर में इसराइल और अमेरिकी जहाजों और टेंकरों पर हमले कर रहा है यही वजा है कि अब अमेरिका ने इरान के कताईब हिजबुला के लडाकों पर ऐसा भीशन हमला किया है हम आपको बताते हैं कि अमेरिका ने इरान के कताईब हिजबुला लडाकों पर जोरदार एर स्ट्राइक की है जड़ा देखे कैसे अमेरिकी रक्षा सचीव लॉयड आस्टिन के मताबिक अमेरिकी सेना ने इरान समर्थिक कताईब हिजबुला पर भीशन हवाई हमले किये हैं कताईब हिजबुला पर अमेरिका ने ये हमले इराक और सीरिया में किये हैं सोमबार यानि 25 दिसंबर को अमेरिकी सेना ने कताईब हिजबुला पर हमला किया था लड़ाकों विमानों और मिसाइलों से इरान समर्थित कताईब हिजगुला लड़ाकों के तीन ठिकानों को अमेरिकी हमले में तबाह करने का दावा किया गया है खबर के मताबिक अमेरिकी सेनिकों के खायल होने के बाद राश्ट्रपती जो बाइडन ने इरान समर्थित मिलीशा समूहों के खिलाफ जवाबी कारवाई का आदेश दिया था जिसके बाद ये हमले किये गए अमेरिकी सेनिकों ने इराक में कताई विजगुला और कई समूहों की ओर से इस्तेमाल की जाने वाली तीन ठिकानों पर हमले किये ये सटीव हमले इराक और सीरिया में अमेरिकी अधिकारियों के खिलाफ इरानी प्रायोजित मिलीशा हमलों का जवाब है इसराइल और अमेरिका इस वक्त मिडल इस्ट और पश्चिमी एशिया में डबल युद्ध से जूज रहे हैं पी-म नेतनियाहू को लग रहा था कि हमास युद्ध विराम इसराइल की शर्तों पर जरूर करेगा लेकिन अब खबर आ रही है कि हमास के टॉप कमांडर्स ने साब दावा कर दिया है कि हमास सीजवायर नहीं करेगा और नहीं कोई समझोता वो आखिरी दम तक जंग करेगा गाजा पट्टी में इस वक्तरी गाजा से ज्यादा भीषण जंग दक्षनी गाजा में चल रही है हालात ये हो गए हैं कि इसराइल और हमास की जंग थमने की एक और उम्मीत को बड़ा जटका लगा है 24 दिसंबर को इसराइली मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि हमास और इसलामिक जिहाद आतंकी संगठनों ने इजिप्ट या कहें मिस्र के उस प्रस्ताव को ठुकरा दिया है जिसमें कहा गया था कि अगर ये दोनों संगठन गाजा की हुकूमत किसी तीसी ताकत को सौब देते हैं तो इसराइल पर्मनेंट सीज फायर कर देगा लेकिन हमास के टॉप कमांडर्स ने इस प्रस्ताव को पूरी तरह से खारिश कर दिया है हम आपको हमास नेता यहिया सिन्वार का वो दावा दिखाने जा रहे हैं जिसमें इसराइल सेना को भारी दुफसान का दावा किया गया हमास के कसाई का दावा मार दिये 1500 इसराइली सैनिक इसराइल की मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक हमास के टॉप नेता और कमांडर यहिया सिन्वार ने दावा भी किया कि हमास की सिन शाखा अलकसम ब्रिगेड ने 5000 स्यदिक इसराइली सैनिकों को निशाना बनाया और उन में से करीब 500 इसराइली सेनिकों को मार डाला है हालागि ऐसा कोई आंकड़ा इसराइल की ओर से जारी नहीं किया गया है हमास नेता सिन्वार ने इसराइली सेन्य उपकरणों को नश्ट करने की संख्या के बारे में भी बढ़ा चड़ा कर दावा करते हुए कहा कि हमास ने 750 इसराइली सेन्य वाहनों को तबाह कर दिया है सिन्वार ने इसराइल का जिक्र करते हुए कहा कि उसके कब्जे को मान लेने की शर्तों पर कभी समझाता नहीं होगा और नहीं हमास कभी सरंडर करेगा दूसरी तरफ इसराइल के प्रद्धन मंतरी बנजमीन नतनियाहू ने गाजा का दोरा किया है और साफ शब्दों में कहा कि हम फिर साफ कर देना चाहते हैं कि इसराइली सेना इस जंग को तब तक बंद नहीं करेगी जब तक फो गाजा में मौजूद हर अधंकी संगतन का कवसा अध्ट नहीं कर देती अमस शोग्छती शूब ननसी बाइदन अनी मारीक अमदता इतना शल अर्दों अब्रीत बमौदत अबित्छन अमदा שतומכת במאמץ המלחמתी שלנו अमरते इत्मों लनसी बाइदन अना होनी लखेम आद लनीचाखोन अमुखलत इकाख कामा जमान शजज़ इकाख अलाकि इसराइल के भीशन हमलों से गाजा लगबग तबाह हो चुका है जरा देखिए पलस्तीनी किस हालात में पहुँच चुके है इसराइल के ऑपरेशन स्वार्ड आफ आईरन के तहट इसराइल ने सबसे ज़्यादा भीशन हमले उत्तरी गाजा में किये हैं साल 2023 में गाजा पट्टी में हुए इसराइली हमलों में अब तक एक लाग से ज़्यादा इमारतें गाजा में तबाह हो चुके हैं उत्तरी गाजा की लगबग 11 लाग के आबादी में से 85 फीसदी फलिस्तिनी हमास समर थक भाग चुके हैं ज्यादा तर फलिस्तिनी उत्तरी गाजा से दक्षिनी गाजा की तरफ भागे हैं इसराइल की IDF का दावा है कि उसने 7 अक्टूबर से अब तक 22,000 से अधिक टारगेट्स पर हमला किया है और उन्हें तबाह कर दिया है 80 दिनों से ज्यादा की जंग में इसराइल ने हमास के हर उस ठिकाने को तबाह किया है जहां से हमास या तो हमला कर रहा था या फिर उसके लड़ा के च्छिपे हुए थे अमेरिकी मीडिया की रिपोर्ट के मताबिक इसराइल ने दक्षनी गाजा में भयानक बंबारी शुरू कर दी है दक्षनी गाजा में इसराइली वायू सेना 907 किलो के सैक्डो बं गिरा रही है एक्सपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका ने भी किसी देश के रिहाईशी इलाके में इतने बम नहीं गिराए है कुल मिलाकर हमास, हिजबुला, कूथी और इरान इसराइल के लिए नासूर बनते जा रहे हैं अब देखना होगा इरान अपने कमांडर की मौक का बदला कैसे लेगा